है कि लोगों ने एक अफवाह फैला रखी है कि भाई ये कम दूध देती है, है?
जी।
और इसकी जो हरियाणा ब्रीड है, दूध जो है गाय नहीं देती, नंदी देता है। क्योंकि यह हम जब भी गाय हिट पे आएगी हम अच्छे नंदी।
एक एच एफ पैंसठ किलो दूध दे देती है, तो वो दूध कैसे हुआ ये बताओ आप। पैंसठ पैंसठ किलो दूध दे देती है ये, चाहे दस किलो दूध दे, वो दूध अमृत के समान है। ये हमारे somnath नंदी महाराज के माता पिता है, जो कि खड़ेश्वरी महाराज जी के ये पिता नंदी है। थोड़े दिन पहले इनका देहांत, सत्रह किलो कुछ एच एल डी बी में रिकॉर्ड है इसका दूध।
जी।
अभी ड्राई में है, आज ये ड्राई ब्यूटी कंपटीशन में लगेगी। भारत देश के युवा हैं तो हम पहले तो चयन करेंगे देसी का, और फिर जिस राज्य के हिसाब से हम, जैसे पंजाब, किसी भी भाई को हरियाणा में हरियाणा देसी बुल चाहिए हो, छोटा बछड़ा हम ले आके देंगे, चाहे भाई पैसे में ले आके देना पड़ो, कहीं किसी भी पंचायत को चाहिए हो।
जी। जी।
तुम्हारी देसी गाय भी अठारह बीस किलो दूध दे सकती है। देखिए कोल्लू भाई के बैनर पे सरस्वती गाय लगी हुई है, अठारह किलो दूध। ये नीचे झूमर है बाईस किलो दूध।
नमस्कार मित्रों, nai krishi darshan में आपका स्वागत है। और आज मैं पहुंच चुका हूं हरियाणा के कुरुक्षेत्र के जो चौथा डीएफए मेला लगा हुआ है। और मेरे पीछे आप देख रहे हैं इस बुल का पूरा डिटेल्स जो है, इस बुल के जो ऑनर है उनसे हम जानेंगे और काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, इसलिए आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में ब्रीड के बारे में काफ़ी अच्छी जानकारी दी गई है। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई नई जानकारी आपको इस चैनल पर मिलता रहे। तो चलिए इस युवा साथी से हम बातचीत करते हैं।
राम राम भाई, जय गौ माता, जय गोपाल।
राम राम भाई, जय गौ माता।
वीडियो देखने वाले सभी दर्शकों को मेरे तरफ से नमस्कार। मुझे, मुझे बहुत खुशी हुई जब मैंने डीएफए कुरुक्षेत्र पशु प्रदर्शन में पहुंचा तो धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र की इस पावन पवित्र धरती पे मैंने जब आपकी बुल को देखा तो मुझे बहुत खुशी हुई। थोड़ा इस बुल के बारे में हमें जानकारी दीजिए, कौन सा बुल है, इनका क्या नाम है?
पहले तो भाई साहब मैं आपको हाथ जोड़कर नमस्कार करता हूँ और आपके जितने भी यूट्यूब चैनल को देखने वाले सभी भाइयों को राम राम। ये भाई मेरा somnath नंदी महाराज है, ये है हरियाणा ब्रीड है, जो अपनी हरियाणा की देसी ब्रीड है, उस नस्ल का ये somnath नंदी महाराज है।
राम राम जी।
और इसकी उम्र होगी छः दांत, छः दांत उम्र होगी।
छह दांत, अभी दांत में है somnath जी।
अच्छा हाँ।
जी।
और इसकी मदर का रिकॉर्ड सोलह सत्रह लीटर दूध इसकी माँ का रिकॉर्ड है, जो कि आश्रम में महाराज जी के पास है, न कि किसी स्पेशल घर में है कि भाई उसकी एक्स्ट्रा केयर की जाए, क्योंकि सभी गायों में भाई वो भी बराबर चराते उस बराबर देख रहे हैं, उसमें भी उतने उसने सोलह सत्रह लीटर दूध दिया है।
जी।
और हम इसे हाँ बिल्कुल
जी बिल्कुल ये शांत स्वभाव के लोग कहते हैं कि जो भारतीय ब्रीड के जो गाय हैं या बुल हैं, नंदी हैं, वो टक्कर मारते हैं।
ना ना ना, ये देखो आप, ये देखिए ना, आप ही देख लो, कोई किसी प्रकार की कोई छेड़छाड़ नहीं, कोई टक्कर नहीं, कोई मतलब किसी प्रकार से कोई है ही नहीं कि भाई ये एक भाई खतरनाक नंदी है कि भाई ये बहुत ही शांत स्वभाव का है।
इस रुद्रनाथ के ब्लड लाइन का नहीं ना ये?
जो रुद्रनाथ है गोलू भाई के पास, उसी का ब्रदर है ये।
जी। उसी का ब्रदर है, उसी का भाई है।
हाँ, छोटा भाई है ये।
जी जी, मुझे देखने में ऐसे पता लगा, देखने में लग रहा था कि रुद्रनाथ की ब्लड लाइन का हो सकता है।
और और इसको भाई ये हमें तैयार इसलिए किया है क्योंकि ये एक अपनी जो हरियाणा ब्रीड है उसके क्या है कि लोगों ने एक अफवाह फैला रखी है कि भाई ये कम दूध देती है, है?
जी जी।
और इसकी जो हरियाणा ब्रीड है कि भाई ये मारती है, हैं? तो इसको आगे बढ़ावा देने के लिए भाई ये एक नंदी महाराज हम रख रहे हैं। और जो ज़मींदार किसान हैं उनको हम बिना किसी चार्ज के, लेकिन गाय हो देसी हरियाणा ब्रीड की, बिना किसी चार्ज के प्राकृतिक गर्भधारण हम करवाते
प्राकृतिक, इसका सीमन भी बनवा रखे हैं।
हैं। नहीं, अभी से सीमन का कोई प्लान है नहीं, बाकी आगे हमारी है इच्छा है ताकि भाई हम, क्योंकि दूर से भी कई बार कॉल आते हैं कि भाई हमें ए, सोमनाथ के सीमन चाहिए, क्योंकि वो आ नहीं पाते या इतनी दूर जैसी भाई सफ़र करके, तो उनके लिए हम सीमन भी बहुत जल्दी ही इसके तैयार करवाएंगे।
जी। अच्छा, ये बताइए कि ब्रीड इन ब्रीड के बारे में कुछ हमें हमारे किसानों को बता सकते हैं आप?
बिल्कुल बता सकते हैं भाई साहब।
ये जो इन ब्रीड होती हैं, अपने यहाँ एक ही गांव का नंदी, एक ही अगर गांव का पंचायती नंदी है और सारी गायों को अगर वो नेचुरल क्रॉस करता है तो अगर उसी ब्लड लाइन की जो आने वाली बच्चियां हैं तो क्या अंतर होगा?
भाई अंतर का देखो, आपको सबसे बड़ी बात बता देते हूँ, सही बात कही है किसी ने कि भाई दूध है वो नंदी देता है, दूध जो है गाय नहीं देती, नंदी देता है। क्योंकि हम जब भी गाय हिट पे आएगी हम अच्छे नंदी से उसको गर्भ धारण करवाएंगे उसका, तो अच्छा रिजल्ट आएगा ये, क्योंकि अच्छे नंदी से
जी, अच्छे ब्लड लाइन के जो नंदी हैं उन्हीं का चयन किया जाए।
उन्हीं का चयन किया जाए जिसके भाई करेक्टर अच्छे हों,
आपके तो हरियाणा गवर्नमेंट में जो एच एल डी बी में अच्छे नंदी का तमाम सीमन है, उनके भी अगर सीमन अगर उपलब्ध हो जाए, अगर ने या कृत्रिम गर्भाधान करा के लोग अगर चाहें तो अच्छे ब्लड लाइन के देसी गौ माता का ब्रीड तैयार कर सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते हैं।
जी
सिमन से भी यहाँ एच एल डी बी में भी हरियाणा ब्रीड पे गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम किया है, वो भी एच एल डी बी के सीमन लोगों तक पहुँचा रहे हैं नस्ल सुधारने के लिए।
जी।
और जैसे ये प्राकृतिक गर्भधारण के लिए ये ऐसे ऐसे नंदी अगर गऊओं के बीच में होंगे तो उनकी टीकाकरण की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये हर एक गांव में या गांव में हर एक में नहीं हो सकते।
पन जी जी। अगर हम
तो जैसे भाई दो चार गांव है उनमें एक आधा अच्छा नंदी हो अच्छी नस्ल का, तो उससे
तो सर यह हम, हम ये जानकारी थोड़ा सा हमें दीजिए कि सिर्फ आप यह हरियाणा नस्ल के साथ साथ और कौन कौन सी ब्रीड आप घर पे रखे हैं?
नहीं, ये हरियाणा ब्रीड ही हमारी जो अपनी ये हरियाणा की मूल देसी ब्रीड है, इसी पे ही काम कर रहे हैं।
एच एफ जर्सी,
नहीं नहीं, एच एफ जर्सी का तो कोई मतलब ही नहीं
एच एफ जर्सी और हरियाणा नस्ल की ब्रीड में अंतर बताइए जरा हमको।
भाई। अंतर तो ये है, देखो जब हमारे ऋषि मुनियों ने इनकी सेवा की, इनका दूध पिया, इनका घी दूध खा के, तब उन्होंने इतने अच्छे अच्छे नेक काम किए, युद्ध लड़े, इतने महान तो
जी।
मेन भाई एच एफ में और हमारी जो देशी हरियाणा ब्रीड है इसके अंदर सबसे पहले एक अंधा आदमी भी देख के बता देगा ये हम। इसके अंदर एक सूर्य केतु नाड़ी होती है जिससे गौ माता का दूध पीले रंग का होता है। और एच एफ का तो दूध देखो, कई भाई एच एफ के चाहने वाले भी हैं, उनको बुरा लगेगा, एच एफ का दूध तो भाई पानी बराबर है। एक एच एफ पैंसठ किलो दूध दे देती है, तो वो दूध कैसे हुआ ये बताओ आप। पैंसठ पैंसठ किलो दूध दे देती है, ये चाहे दस किलो दूध दे, वो दूध अमृत के समान है भाई। हमारे ऋषि मुनियों ने, हनुमान जी ने, बहुत सारे और भी बहुत ज़्यादा योद्धा हुए हैं, भीम अर्जुन, उन सब ने देसी गायों का दूध पी के भाई सौ सौ हाथियों की ताकत थी उनके अंदर। और आज के दिन ये एच एफ का दूध पी रहे हैं। कई रिसर्च भी हुए हैं जिन पे ए टू और ए वन मिल्क की एक वो निकली के आई है कि भाई कितना अंतर है हमारी और गाय में, तो ये मोटा मोटा बहुत ज़्यादा अंतर हो जाता है एच एफ में और देसी गाय में। ये हमारे somnath नंदी महाराज के माता पिता है जो कि खड़ेश्वरी महाराज जी के ये पिता नंदी है। थोड़े दिन पहले इनका देहांत हो गया है और ये इनकी मदर है। ये देखिए मदर की ही आप हम्प देखिए और बॉडी स्ट्रक्चर देखिए। ये somnath नंदी महाराज के रिजल्ट है। कुछ दिनों में इनकी बच्चियाँ भी ब्याने लग जाएंगी तो हम वो भी दिखाएंगे दूध पे। और ये हमारी गौशाला के और रत्न है। ये रुद्रनाथ जो गोलू भाई वाला है उसका ये फादर साइड से ब्रदर है।
सर इस ग... जी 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 इस इस जी ये गौ माता जो देख पा रहे हैं, थोड़ा इनका डिटेल बताइए।
ये भाई साहब छन्नो गाय है।
जी।
ये तीसरे ब्यात में रोहतक में फर्स्ट आई थी, वो उधर इसकी फोटो लगी हुई है। सत्रह किलो कुछ एच एल डी बी में रिकॉर्ड है इसका दूध।
जी।
अभी ड्राई में है, आज ये ड्राई ब्यूटी कंपटीशन में लगेगी।
तो देसी गाय के प्रति हमारे किसानों को क्या कहना चाह रहे हैं आप? क्योंकि आप देसी गाय के बहुत बड़े प्रेमी फैन हैं, आपने सुस्पष्ट दिखा रहे हैं अपने देसी गाय को, नंदी महाराज को तैयार करके।
देसी गायों के प्रति भाई ये
इतना युवा किसान आपने इतने मेहनत और लगन के साथ देसी गौ माता के साथ आपका प्रेम है।
देखो, पहली तो हम भारत देश के युवा हैं तो हम पहले तो चयन करेंगे देसी का, और फिर जिस राज्य के हिसाब से हम जैसे पंजाब से हैं या गुजरात से हैं या हरियाणा से हैं, फिर वो अलग अलग डिवाइड हो जाएगा।
जी। जी।
तो मैं हरियाणा से हूँ तो मैंने चयन किया हरियाणा गाय का।
जी।
तो मैं पहले तो हरियाणा वासियों को ये कहना चाहूँगा कि इसके अफवाह मत फैलाओ कि ये मारते हैं, कूदते हैं, ऐसे करते हैं, क्योंकि हमने इस ब्रीड पे काम नहीं किया।
जी।
हमने देसी गाय पे साहिवाल का टीका रखवा दिया। हमारे किसानों को कोई नॉलेज नहीं है, वे वो बोलते हैं डॉक्टर को कि भाई कोई भी टीका रख दे, इसके बस ब्यानी चाहिए। अब एक मैं गंदी बात बोल दूं, उनको ये चाहिए चाहे वो कुत्ते से ब्याह जाए, ब्यानी चाहिए, ठीक है। अगर जिस दिन किसान खड़ा होकर ये पूछ ले कि भाई मेरे को हाँ कौन सा टीका लगा रहे हो, बढ़िया नंदी का लगाओ, मेरी गाय हरियाणा की है तो हरियाणा का लगाओ, साहिवाल की है तो साहिवाल का लगाओ, गिर की है तो गिर का लगाओ।
कौन सा टीका लगा रहे हो मेरी गाय को?
तो ये बस हाँ वही से
बस बस यही हम जानना चाह रहे थे कि हर एक किसान भाई जागरूक हो जाए कि जिस ब्लड जिस ब्रीड की मेरी गाय है उसी ब्रीड का अच्छी नंदी का ही सीमन का प्रयोग हो,
और एक इन टीका लगाए जी। और सिमन का प्रयोग तो बाद में बहुत ही लास्ट स्टेज पे आना चाहिए। पहले तो कोशिश ये हो, एक प्राकृतिक ने जो चीज़ बनाई है वो उसका वैसे ही एक नेचुरल मेटिंग हो। अगर फिर किसी कारणवश नहीं बन पाती है बात तो सिमन का तो वो बाद में आता है, हाँ वो बाद में वो है।
सहयोग करना ही लेना ही पड़ेगा सीमन का। जैसे आप अच्छे ब्लड लाइन के जो नंदी हैं तो जो हज़ार किलोमीटर दूर है उनके लिए तो मुश्किल है, हर पंचायत में या पंचायती बुल देखने को नहीं मिल पा रहे हैं।
सही बात है। और एक इनब्रीडिंग का सवाल किया था आपने, तो इनब्रीडिंग की बता दें, इनब्रीडिंग जितनी ज़्यादा इनब्रीडिंग होती जाएगी उतनी उसके करेक्टर खत्म होते चले जाएंगे।
जी जी
ठीक है, जैसे ये somnath है, इसकी बिटिया आएगी वो इसी से गर्भधारण होगी तो वो माइनस चली जाएगी, वो एक समय, समय ऐसा आएगा कि वो चार पाँच चार तीन दो लीटर पे चली जाएगी।
जी जी एक लीटर पे आ जाएगी। यही हम यही इसीलिए हमारे भारतीय ब्रीड में लोग माइनस पे चले गए और मिल्क कैपेसिटी डाउन हो गई।
फिर लोग बाग उसको देख के हमें पता ही नहीं है। अब हमारे पास एक बार इधर लेके आओ आप कैमरे को, ये तीन नंदी तैयार हो रहे हैं।
जी
एक तो ये हो गया हमारा somnath, जो बिल्कुल हम प्योर देसी गाय पे ही छोड़ते हैं, जो बिल्कुल सौ करेक्टर वाली।
जी जी
ये है एक रुद्रा एच आठ सौ साठ का बेटा है, इससे हम बैक ब्रीडिंग कर रहे हैं। बैक ब्रीडिंग मतलब जो गाय क्रॉस होगी, उसकी माता हरियाणा थी और पिता उसका साहिवाल था, तो वो बच्चिया क्रॉस आ गई, तो उस पर ये वापस ये छोड़ के और उसको वापस हरियाणा में चेन ला, ला रहे हैं।
ला रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं
फिर इसकी जो बिटिया आएंगी वो इससे करवाएंगे और इसकी बिटिया इससे करवाएंगे, तो ये इनब्रीडिंग नहीं होगी, ये और बहुत अच्छा रिजल्ट निकल के आएगा।
जी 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 जी
और एक ये छोटा सा बछड़ा है रफ्तार, इससे भी काफ़ी उम्मीद है हमें। इसका मदर मिल्क है अठारह किलो एक सौ तेईस ग्राम, एच एल डी बी में रिकॉर्ड। ये चाचा भतीजा है, ये भतीजा है और ये इसका चाचा है, कोल्लू भाई खरखड़ा वाले का रुद्रनाथ है, उसका बेटा है ये।
जी जी हम ये चाह रहे थे कि आप पशुपालक, आप युवा किसान से हमारे किसानों को ये जानकारी मिले कि ब्रीड इन ब्रीड का अंतर क्या है, ताकि वीडियो के माध्यम से सभी किसानों को पता चले कि हम इन ब्रीड पे काम किए पंचायती बुलों बुलों के माध्यम से, ताकि हमारी देसी ब्रीड धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही है, उनकी मिल्क कैपेसिटी कम होती जा रही है, उसे बचाने के लिए हमें ब्रीड पे काम करना पड़ेगा, तभी हम अपने ब्रीड को बचा पाएंगे।
पहली बात तो भाई साहब आजकल बिल्कुल भाई साहब बिल्कुल।
हमारे भारतीय किसान से यही अनुरोध है।
और हम एक और बात आपको बताना चाहेंगे आपके चैनल के द्वारा कि किसी भी भाई को हरियाणा में हरियाणा देसी बुल चाहिए हो, छोटा बछड़ा हम ले आके देंगे, चाहे भाई पैसे में ले आके देना पड़ो, कहीं किसी भी पंचायत को चाहिए हो, किसी भी गौशाला को चाहिए हो, ऐसे ऐसे तैयार होंगे वो बछड़े ले आके देंगे।
जी
ऐसा नहीं कि कोई भी ला के दे दिया बढ़िया मिल्क रिकॉर्ड का वो बछड़ा ले आके देंगे भाई, किसी को भी चाहिए हो, हाँ किसी को भी, हाँ नहीं शुल्क अपनी इच्छा से कोई दे दे तो दे देना, हमें कुछ नहीं चाहिए।
जी अच्छे ब्लड लाइन का निःशुल्क निःशुल्क सेवा भाव से हम लोग।
ये हमारा चिकित्सालय है, भगत सिंह गो चिकित्सालय एवं हरियाणा नस्ल संवर्धन केंद्र। यहाँ पे सत्तर अस्सी वो गाय है जो अंधी है, एक्सीडेंट हो रखी है, लंगड़ी है, कुत्तों द्वारा घायल है, नील गाय भी है, बंदर भी है, सब।
आप वही गौ प्रेमी हैं?
जी जीतू भाई ने भी थोड़े दिन पहले वीडियो बनाई थी,
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जी जी
तो वही इसके साथ चिकित्सालय के साथ साथ हम भाई नस्ल संवर्धन भी कर रहे हैं, जिससे वो गाय ना तो एक्सीडेंट होगी ना उसको कुत्ते फाड़ेंगे। क्यों फाड़ते हैं? क्योंकि वो हम रोड पे छोड़ देते हैं। रोड पे क्यों छोड़ते हैं? क्योंकि ये देखते हैं लोग बाकी ये तो दो किलो दूध दे रही है, दो किलो तो हम मोल ले आएंगे, इसको छोड़ो बाहर। तो हम वो दूध पैदा करेंगे, वो बच्चियाँ पैदा करेंगे, जिससे लोगों को ये लालच आएगा। लालच देना पड़ेगा हिंदुओं को कि तुम्हारी देसी गाय भी अठारह बीस किलो दूध दे सकती है। देखिए गोलू भाई के बैनर पे सरस्वती गाय लगी हुई है, अठारह किलो दूध, ये नीचे झूमर है बाईस किलो दूध।
बाईस किलो दूध एक भैंस निकालते वक्त भी उसके पसीना छूट जाता है भाई। और ये देसी गाय दे रही है, अगर इन गायों को संभाल लिया जाए तो क्या जरूरत हमें बताओ, तो क्या जरूरत हमें दूसरी गायों की बताओ।
बचा लिया जाए, ऐसी ऐसी ब्रीड को बचा लिया जाए तो हमारे देश में जो भारतीय ब्रीड का इतना अफवाह उड़ा, ये सब गलत है।
कुछ टाइम ऐसा था भाई जिसमें लोगों ने जो ये एच एफ जर्सी है इस पे ज़्यादा ध्यान दिया, अभी बीच का जो टाइम पीछे गया है उस पर ज़्यादा ध्यान दिया, लेकिन अब फिर भी लोगों में जागरूकता आ गई।
जी। जी। जी।
अपनी देसी जो हरियाणा ब्रीड है, गिर हुई, गिर हुई, साहिवाल हुई, थार पार कर जैसे इनको बचाने लग गई।
जी।
क्योंकि अंग्रेज़ों के टाइम में अंग्रेज अपनी गिर नस्ल की गौ माता लेके गए थे, ले गए थे ना।
ले गए, गिरलैंडो लेके चले गए। जी।
अगर आज हम उनकी वीडियो देखते हैं फेसबुक पे तो कितने दूध की है, है ना, अच्छे अडर की क्वालिटी की है कि या नहीं है।
जी।
एक लेके गए थे कांकरेज नस्ल जो गुजरात की ब्रीड है, वो लेके गए थे, उन्होंने दोनों ब्रीडों पे काम किया और उनके पास आज अच्छे अच्छे दूध की गाय खड़ी है।
जी। जी। और अपना हमें दे दिया,
और उनकी जो ना किसी काम की थी वो गाय हमें दे दी, लेकिन उसका अगर हम दूध भी देखें तो कोई गुणलायक दूध है नहीं उनका, हानिकारक है वो।
स्वास्थ्य के लिए नहीं है। जी।
लोगों ने क्या किया कि भाई जो विदेशी जो ब्रीड थी उन पे ध्यान दे दिया, डेयरी फार्म कर लिया, दूध बेचना है भाई पैसे कमाने के लिए, लेकिन अगर स्वास्थ्य के हिसाब से अगर उस दूध को देखें ना तो दूध कोई काम का है नहीं, ठीक है ना।
जी जी। जी जी। बहुत बहुत ऐसी जानकारी देने के बाद बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामना। आप जैसे युवा किसान मिलते रहेंगे। हम यूपी बिहार से अब हरियाणा भारत के किसी कोने में अगर पशु कंपटीशन लग रहा है तो वहाँ पहुँच करके हम हौसला बढ़ाएंगे आप जैसे किसानों का। बस आप लोगों का ऐसा ही प्यार बना रहे।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा काम कर रहे हो भाई आप यूट्यूब के माध्यम से।
जी।
आज के जो युवा हैं उनको आप जागरूक करने के लिए बहुत ही अच्छा काम कर रहे हो।
जी। जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामना।